खबरे अप्तक, powered by fly appearance, the journey beyond your imagination लेकिन उससे पहले headlines पर एक नज़र डालेते हैं सुप्रीम कोट के फैस्टे कार दिखने लगा सर, कावर्ड रूर पर दुकांदारों ने हटाई नेम प्ले सुप्रीम कोट के फैस्टे के बाद विपक्षणर कार पर हमलावर है सपा प्रमुक अखलेश यादव ने कहा कि जिस समय मुझे जौनकारी मिली थी तभी मैंने कहा था कि सुप्रीम कोट खुद इसे संग्यान मिले और ऐसी कारवाही को रोके केशव प्रसाद मौरे ने सियम योगी के विभाग से मांगा करमचारियों को आरक्षर का ब्योरा चर्चा में आया डिप्टी सियम का लेटर डिप्टी सियम केशर फ्रसाद मौरे ने सियम योगी की नियुक्ति और कार्मिक विभाग को चिट्टी लिकर करमचारियों को मिले आरक्षर का बियोरा मांगा बीजेपी में अंधुरूनी खीश्टान के बीच डिप्टी सियम का ये लेटर चर्चा में आया CBIA केस में मनीश सोरीया की नाय खिरासत 26 जुलाई तक बढ़ाई गई राउजैवेन्यू कोट ने दिया देश कोट दिल्यी उत्पात शुल्क नीती मामले में मनीश सोर्दिया और अनयारोपियों की नाय खिरासत 26 जुलाई तक बढ़ादी है दिली के पूर्व मुख्य मंत्री की इन्याय की रासत पहले 22 जुलाई तक बढ़ा दी गई थी वो फरवरी 2023 से जेल में बंद है आमाद्मी पार्टी नेता को 26 फरवरी 2023 को केंज़री जाश ब्यूरों ने 2021 की दिली उद्पाश शुलक नीती से जुड़े भरश्टा चार के आरोप में गिरफतार किया था सावन के पहले सोमबार को बिहार में बड़ा हस्ता गंगा में चार लड़के डूबे साथ को बचा गया बागरपुर जुरा के नरायपुर प्रकर्ण अंतरगत भवानी पूर थाना च्वेट्व के मधुरापुर गंगा जहाज पर नहानी के क्रामें सोमबार को डूबने से चार लड़कों की मौत हो गई गोता खोरों की मदद से तीन लड़कों के शब नदी से निकाल कर परिजनों को सौब दिये गए है बाजार लगातार दूसरे दिन गिरावट के साथ बांग सैंसेक्स एकसो दो अंग टूटा निफ्टी बाइस हजार पान सो के करी बंद हुआ बतारे की बाजार लगातार हफ़ते के दूसरे दिन गिरावट के साथ बंद हुआ है जो इसके बाद सामने आया है कि सैंसेक्स एकसो दो अंग टूटा है जब की निफ्टी बाइस हजार पान सो के करी पोची हेडलाइन्स के बाद आपका बहुत स्वागत है आगे बढ़ेंगे लेकिन उससे पहले आज की वाइरिल वीडियो जरा आपको दिखा देते हैं दरिसल बार-बार लोगों को सलह दी ज़ा रही है कि पब्लिक प्लेस पर हमें ऐसी हरकते नहीं करनी चाहिए जिससे दूसरों को परिशानी हो या लोग असहज महसूस करें हलाकि कुछ लोग मानने को ही तयार नहीं है इस वक्त एक वीडियो वारिल हो रहा है जिसमें एक कपल ने मेले में किस करना शुरू कर दिया वहां मवजूद लोगों ने इसका वीडियो बना लिया जो अब वारिल हो रहा है देखिए यह वीडियो दरसल ये मामला मेरट का है मेरट में नौचंदी मेला लगा है बताया जा रहा है कि मा नौचंदी के नाम पर लगने वाले इस मेले की शुरुवात कई 100 साल पहले हुई थी इस मेले में पहुचा एक कपल सबके सामने अशलीलता करने लगा बड़ी संक्या में लोग वहां खड़े थे और कपल की हरकतों को देख रहे थे लेकिन दोनों पर कोई असर नहीं पड़ा देखा जाए तो जहां अपको शलोगधार में कस्थालों को पब बना रहे हैं तो वहीं दर्शन के बहाने चुट्टिया मनाई जा रही है मेले में अशलील हरकते हो रही हैं ऐसे में सवाल उठ रहा है कि आखिर समाज के सोड जा रहा है अब तो ऐसा लग रहा है कि सरकार को पब्लिक प्लेस में ये सब रोकने के लिए कानून बनाना चाहिए फिलाल इसी के साथ रुख करेंगे हमारी खास रिपोर्ट्स की ओर भारत देश वो देश है जो पूरी दुनिया में अपनी अलग पहचान रखता है यहां कि रीती रिवास पूरी दुनिया में सबसे अलग और सबसे अनोखे माने जाते हैं वैसे तो देश भर में अलग अलग परंपराओं और रीती रिवासों से शादियां होती हैं लेकिन कुछ शादियां इतनी अनोखी होती हैं जिनकी चर्चा चारो ओर होने लगती है ऐसे ही मत्यप्रदेश के शिवपुरी में हुआ एक विवास सिर्फ जिले ही नहीं बलकि प्रदेश भर में चर्चा का विशय बना हुआ है गुरुपुर्णिमा पर शहर में एक विदेशी जोड़े ने सनातन संस्कृति के अनुसार विवा किया यही नहीं दोनों ने साथ जन्मों के लिए परिने सूत्र में बंदनी की सौगंद भी ली देखिए यह रपोर्ट जहां विदेशी हस्तियों ने खाई हमारी मिट्टी में साथ निभाने की कसा MPK श्रिपपुरी में गुरु पूर्णिमा के दिन एक विदेशी जोड़े ने भारतिय रीती रिवास से श्राधी कर ली है भारतिय संस्कृती और श्रिपपुरी के गुरु जी डॉक्टर रगुवीर सिंग गौर से प्रभावित होकर स्विजलान के मार्टिन और जर्मनी के उल्डीके ने अपनी शाधी के लिए भारत के श्रिपपुरी को चुना इस मौके पर श्रिपपुरी के नक्षत्र गार्डन में सभी जरूरी इंतजामों के साथ कारकर्म संपन हुआ स्विजलान के मार्टिन और जर्मनी की उल्डीके गुरु पूर्णिमा के अवसर पर शिवपुरी में एक दूसरे के हो गए आध्यात्मेक गुरू डॉक्टर अगुवीर सिंगोर के सानिध्य में इस चर्चच शादी में बड़ी संख्या में हस्तियां मौजूद रही मार्टिन शेरवानी में और उल्री के लहंगा पहन कर भारतिये दूलहा दूलहन लग रहे थे इस शादी में बकाइदा बारात निकाली गई फिर बाद में वर्माना कराई गई भारतिये परंपरा के अनुसार वैदिक मंत्रों के साथ विभा संपन हुआ इस शादी में करीब आधा दर्जन विदेशी मेहमान भी शामिल हुए शादी के बाद मार्टे ने कहा कि वा गुरु जी के आश्रवाद और सानिद्य में शादी करना चाहते थे उनकी ये मुराद पूरी हुई है विदेशी दूलह भारतिये बाराती अजब रही बारात रव्यवार किराच स्विजिलान के मार्टिये बारात निकाली गई बारात में फिल्मी गीतों पर जम कर डांस किया गया ये बारात कुछ अलग ही लग रही थी जिसमें विदेशी दूलह और भारतिये बाराती देखने को मिले थे दूलहन के जोडे में दिखी उल्रीके हातों में रचाई महंदी इधर उल्रीके ने भी लहंगा पहना हुआ था उन्होंने मार्टिन के नाम हातों में महंदी रचाई हुई थी बकाईदा भारतिये पद्दिती के अनुसार उल्रीके मंच पर वर्माला के लिए पहुँची उनके साथ भारतिये महलाई रही जहां मंच पर वैदिक मंत्रों के साथ वर्माला हुई इस मौके पर सभी धर्मों के गुरुओं ने पहुँच कर मार्टिन और उल्रीके को अपना आशिरवाद दिया मार्टिन और उल्रीके की शादी में पूर्व राज्य मंत्री, दर्जा प्राप्त सहित, पूर्व विधायक और कई चर्चत हस्तियां मौजूद रही बतादे मार्टिन और उल्रीके 23 जुलाई तक शिपूरी में रहने के बाद दोनों दिल्ली में दो दिन रुकेंगे इसके बाद स्विजल आंड रवाना हो जाएंगे जोरान दूले राजा मार्टिन ने क्या कहा आए सुनाते हैं आफिक, लिए ट्रूली तैओ मेरा ओर्वानी करें पारी थांट आफए स्विल आएमारी में, पुर् वहीं विश्व विख्यात संस्थान शिवपुरी के प्रमुक डॉक्टर रगवीर सिंग गौर ने कहा कि एक धरमगुरू के समक्ष तो अक्सर शादी विवा और फेरे होते हैं लेकिन शिवपुरी में पहली बार सभी धरमगुरू के समक्ष अंग्रेज दमपत्यों ने ज्यान के माध्यम से मुझे पर जुड़े और सक्तिपात करते रहे जिसमें यह जो सुष्व जैलेंड के हैं इनका बड़ा काम है लेकिन इसके साथ-साथ यह वहाँ योगा गुरू भी है बहुत सारे योगा गुरू जो है वो मुझे सक्तिपात बिस्व लगा कि कहीं तो भी जो है मुझे गुरु जी के पास जाना चाहिए क्योंकि जो आमने सामने की जो बारता लाप है वो कोछ और होती है तो यह दो-तीन बार मेरे पास आते रहें और इनके माध्यम से जो है यह जर्मनी की लेडी यह भी एक दो बार आ चुकी है यह जब चर्च हुए तो कहीं न कहीं कोई नहों कोई चीजेंएंके दिमाग में तो थी कि को बूट संस्कार जिसमें जो हमढ़ीजी जीवन में जब एक हो जाती हैं तो पर एक उज जाते हैं उसको अलग करना मुश्कल हो जाता जैसे दो-ग्रास-का-पान एक ज्ञेघ में मिला तो वो होगा नहीं अलग नहीं हो सकता यह संबब नहीं है तो यह सच तो यह है कि आज कल जो भी होता वो प्रेम से प्रारम होता है लड़का लड़कियां आपस में देख लेते हैं पसंद करते हैं चर्चा करते हैं और यदि ठीक लगता है तो आगे बढ़ जाते हैं और यद कि आपस में जो चर्चा हुई क्योंकि विदेशों में बिलकुल खुली हुई बात और एक अच्छी सोच के साथ लोगवाग आगे बढ़ते हैं जब आगे बढ़ते हैं तो इन्होंने जो है यहां का जो पद्धती देखी हमारे जो पंस्मन संसकार की बात थी जहां से बैवा साथ और उस तर्थात्मक सत्थ के साथ जुड़ाई क्योंकि अगनी जो है सूर का प्रितनिद्द्द्द करती है और बस्तोत है जो हम साले लोग सूर्य आंसी है क्योंकि प्रत्वी सूरी थी चतक करके अलग हो गई उसे चकर काटने लगी उस पहत्पन जो भी चीज है वो स वहीं भारत के लिए भी किसी शान्स से कम नहीं है कि दूसरे देश से आकर लोग हमारे रीती रिवास को अपना रहे हैं। फिलाल इसी के साथ रुख करेंगे हमारी अगली रिपोर्ट की ओर। यूपी में सियम योगी आदितिनाद के आदेश की तूती बोलती है। कोई अधिकारी ऐसा नहीं है जून के आदेश को मानने से इनकार कर दे। बुल्डोजर चलाना हो या बदमाशो को मिट्टी में मिलाना हो। सियम योगी आदितिनाद बखू भी ये काम करते हैं। ऐसे में कावड यात्रा को लेकर भी सियम योगी आदितनाद काफी आक्टब थे। उन्होंने आदेश दिया था कि यूपी में कावड यात्रा के समय पर समी दुकान रेडी पट्री वाले अपनी दुकान के आगे अपना नाम लिखेंगे। ताकि पता चल सके कि वो किस जाती धर्म से तालुक रखते हैं। ताकि कावड यात्रा के दौरान कोई अन्होनी ना हो। मगर अब सियम योगी के इसी आदेश पर सुप्रीम कोर्ट ने रोक लगा दी है। और इतना ही नहीं उन्होंने सरकार को नोटेस तक भेश दिया है। देखिए ये रिपोर्ट। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि खाद्य विक्रेताओं को मालिकों और कर्मचारियों के नाम लिखने के लिए मजबूर नहीं किया जाना चाहिए। दरसल यूपी सरकार के आदेश को सुप्रीम कोर्ट में NGO Association for Protection of Civil Rights ने चिनौती दी। सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस रुशी केश राय और जस्टिस SVN भट्टी के बेंच मामले की सुनवाई कर रही है। मामले की सुनवाई के दौरान जस्टिस भट्टी ने टिपड़ी की है मेरा भी अपना अनुभव है केरल में एक शाकाहारी होटल था जो हिंदू का था दूसरा मुस्लिम का था मैं मुसलिम वाले शाकाहारी होटल में जाता था क्योंकि उसका मालिक दुबाई से आया था वो साफ सफाई के मामले में इंटरनेशनल स्टैंडर्ड फॉलू करता था अब इस फैसले पर जस्स भट्टी की स्टैपड़ी को काफी महत्तपूर्ड माना गया है और माना गया है कि दुकान पर साफ सफाई की जादा महत्ता है ना कि दुकानदार किस जाती या धर्म का है जिसके बाद सुप्रिम कोट ने अपनी अंतरिम आदेश में उत्रप्रदेश, उत्राखन और मध्यप्रदेश में जारी नेम प्लेट से सम्बंधित आदेशों कर रोक लगा दी मगर सवाल वाकई एक बनता है कि आखिर ऐसे आदेशों से राजे सरकार क्या वाकई अपनी मुसीबते कम कर सकती है या फिर बढ़ा ले रही है आस्था बचाओ विवेक जलाओ के कॉंसेप्ट पर काम करना आखिर कितना सही है क्योंकि भारत ने लंबे समय से खानपान की मिली जुली संस्कृती विक्सित की है आस्था ना तो किसी अंद्विश्वास का नाम है और ना ही भोजन वस्त्र और पूजा पार्ट को लेकर किसी तरह की कटरता का आस्था श्रेश्ट आध्यात्मिक मूले है आस्था विवेक का आहार नहीं करती बलकि विवेक की बहां पकड पूर कर दिया है। इसी के साथ वक्त है आगे बढ़ने का नज़र डालेंगे अगली रिपोर्ट की ओर। तक बहुमत के साथ सत्ता परकाबिज रही भारतिय जनता पार्टी को बहुमत से कम सीटों से संतोष करना पड़ा है सत्ता धारी दल की सीटों में कमी का सबसे बड़ा कारण जनहित के मुद्दों पर केंद्र की अंदेखी को माना जा रहा है ऐसे में सवाल उठता है कि क्या सरकार इन वर्गू को इस बजट में साथ पाएगी या फिर ऐसा बजट लाएगी कि जनता को फिर नारास कर देगी देखिए ये रिपोर्ट और जानिये कल बजट में सरकार कौन सी सौगाते दे सकती है साथी ये भी बताएंगे कि सरकार को कौन सी सौगाते वाकी जनता को देनी चाहिए वित्तमंत्री निर्मला सीतारमन कल मोधी 3.0 का पहला आम बजट पेश करेंगी सरकार ने इस बजट को लेकर उद्योग जगत और अनिशेत्रों के प्रतिनिध्यों के साथ व्यापक चर्चा की है खुद प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी ने अर्थशास्त्रियों के साथ लंबी बैठक करके उनके सुझाव लिये हैं हाला कि इस बार अपने दम पर बहुमत हासिल करने से चूकी बीज़पी के सामने कई चुनौतियां भी है उसे आम जनता के साथ साथ दो एहम सहयोगी दलो टीडीपी और जेडियू की उम्मीदों पर भी खरा उतरना है ऐसे में चलिए आपको बताते हैं कि कल पेश होने वाले बज़ट में क्या-क्या गोशणाएं हो सकती है साथ ही ये भी बताएंगे कि मिडल क्लास को क्या-क्या सौगाते मिलनी ही चाहिए पियम किसान सम्मान निधी बढ़ाई जा सकती है नई कर प्रुणाली में आयकर छूट स्लाब की सीमा पांच लाग की की जा सकती है पूंजीगत खर्च पर सरकार का ध्यान बना रहेगा इंफ्रास्ट्रक्चर पर खर्च बढ़ाया जा सकता है ओपियस को लेकर स्थिती स्पष्ट हो सकती है इस पर समिती अपनी रिपोर्ट दे चुकी है इवी यानि इलेक्ट्रिक वहिकल को लेकर भी नए इंसेंटिव का एलान हो सकता है ग्रीन एनर्जी को बढ़ावा दिया जा सकता है पियलाई योजनाकार ने शेत्रों में विस्तार किया जा सकता है श्रम सुधारों को लेकर लेबर कोट पर स्पश्टता दी जा सकती है अब आपको ये भी बता देते हैं कि कल के बजट में वाकई कौन सी सौगाते मिडल क्लास को मिलनी ही चाहिए जैसे बजट में 2047 तक विक्सित भारत का रोड मैप तयार होना चाहिए भारत को 5 ट्रिलियन डॉलर की अर्थविस्था बनाने का खाका तयार होना चाहिए ग्रामिन अर्थविस्था पर विशेश जोर दिया जाना चाहिए ग्रामिन इलाकों में पियाम आवास योजना को लेकर एलान होना चाहिए क्रिशी शेत्र के लिए नई योजनाय लानी चाहिए किसान सम्मान निधी में व्रद्धी होनी चाहिए आयकर्स लाब में बदलाव होने चाहिए खपद बढ़ाने पर जोर दिया जाना चाहिए हाउसिंग लोन लेने पर भी नई रियायते मिलनी चाहिए रोजगार स्रिजन के रास्ते खुलने चाहिए MSME पर विशेश ध्यान देना चाहिए बुजुर्गों को रेलवे यात्रा में छूट की बहाली की जानी चाहिए नेखा जाए तो इस बार केंदु में 10 साल तक बहुमत के साथ सत्ता परकाबिज रही भाजपा को इस बार आम चुनाव में बहुमत से कम सीटों से संतोश करना पड़ा चुनाव से पहले विपक्षी दलुने किसानों, बेरोजगारी की मार जेल रही युवाओं, महिलाओं और नौकरी पेशा लोगों की परिशानियों से जुड़े मुद्दों पर सरकार को घेरा और वो बहुत हद तक अपने मकसद में सफल भी रहे SME ये देखना काफी दुल्चस्प होगा कि इन वर्गों के लोगों को सरकार इस बार बजट में कैसे साधिती है तो ये थी खबरे अब तक की खास रिपोर्ट्स लेकिन इसके अलावा आज और कौन सी खबरी रही चर्चा का विश्रय ये भी बता देते हैं विहार को विशेश राजी का दर्जा देने की मांग को आज केंदर सरकार से बड़ा जटका लगा है सरकार ने आज संसद में साफ कर दिया कि विहार को विशेश राजी का दर्जा नहीं दिया जा सकता केंदर सरकार ने संसद में इसका लिखित जवाब दिया है वहीं उत्तर प्रदेश में मुख्य मंत्री योगी आदित तिनात और उप मुख्य मंत्री केशव प्रिसाद मौरिया के बीच वे तना तनी की खबरे हैं ऐसे में आज अखिलेश यादव ने मानसून ओफर के बाद अपकेशव प्रिसाद मौर को विंटर ओफर भी दे दिया है। उन्होंने कहा कि अभी बारिश हो रही है, फिर विंटर ओफर आएगा। इसके अलावा अमेरिकी राष्ट्रपती चुनाव की रेश से जो बाइडन हट गए हैं, जो बाइडन ने राष्ट्रपती पत की उम्मीदवार के तौर पर कमला हैरिस को अपना समर्थन दिया है, हलाकि डेमोक्रेटिक क्योड से कमला हैरिस के नाम पर अभी मोहर नहीं लगी इस बीच अमेरिका की पहली हिंदू सांसद रह चुकी पूर्वे कॉंग्रिस वुमिन तुलसी गबाड ने कमला हैरिस को लेकर एक संसनी खेस दावा कर खलबली मचा दी है, तुलसी ने कमला हैरिस को हिलेरी क्लिंटन की नौकरानी बताया है, महीं आज बजट सत्र का पहले दिन प्रधान मंतरी नरेंद्र मोधी ने सोंबार को कहा कि उनकी सरकार के तीसरे कारेकाल का पहला बजट अगले पांच वर्षों के लिए देश की दिशा तै करेगा और विक्सित भारत की मजबूत नीव रखेगा, इसी के साथ मुझे दे इजाजत, मगर जाते जाते एक आज बात आप से जरूर करेंगे, कल मोधी सरकार 3.0 का पहला बजट पेश होगा, ऐसे में उम्मीदे आसमान शू रही है, आज आदमी आस की निगाहों से सरकार को देख रहा है, वहीं सरकार की परिक्षा भी कम नहीं है, इस बार का बजट सरकार के लिए कितना मुश्किल ह उने वाला है, इसका अंदाजा इस तथे से लगता है कि कई महीनों के बाद इस बार GST वसूली का अकड़ा सार्वजनिक नहीं किया गया है, आप जानते हैं कि बड़ती वसूली के आधार पर ये दावा किया जाता रहा है, कि अर्थ विविस्था में सब बढ़िया है, पा प्रती बेरोजगारी के साथ स्थिती अच्छी हो ही नहीं सकती, चुनावी रैली में ये कहना तो आसान है कि संरचना परियोजनाओं में भी रोजगार मिले होंगे, पर आकड़ों के साथ बात की जाती तो गंभीरता नजर आती, ऐसे में कल बजट में जनता को नई उम्मी जीवन में सर्वोपरी स्थान देने वाले ही असल में सम्मान के अधिकारी होते हैं